यूपी की राजधानी लखनऊ के बीबीएयू में कई दिनों से आंदोलन चल रहा है। दलित छात्राएं आंदोलन कर रही हैं, लेकिन अखबारों से खबर गायब है, टीवी मीडिया से खबर गायब है और जो लोग आंदोलन कर रहे हैं उनको न्याय नहीं मिल, नहीं मिल पा रहा है। ये है हमारा मुल्क और ये है हमारा उत्तर प्रदेश, जहां पर डबल इंजन की सरकार है। नमस्कार, मेरा नाम है NAVEEN KUMAR NANDAN और आप देख रहे हैं National Dastak। भारत आजाद हो गया, हमने अमृत महोत्सव भी मना लिया, आजादी का पिचहत्तरवां अमृत महोत्सव अमृतकाल में प्रवेश भी कर चुके हैं, लेकिन यहाँ पर दलितों को न्याय नहीं मिलता, यहाँ पर बहन बेटियों को न्याय नहीं मिलता। न्याय के लिए गुहार लगाती रहती हैं, जान चली जाती है, न्याय नहीं मिलता, इंसाफ नहीं मिल पाता। मूक नायक ने खबर छापी है, राजधानी लखनऊ के बाबा साहब भीमराव अंबेडकर केंद्रीय विश्वविद्यालय के संघमित्रा महिला छात्रावास में सरस्वती पूजा को लेकर के विवाद ने तूल पकड़ लिया है। बताया जा रहा है कि सरस्वती पूजा वाले दिन यानी 26 जनवरी के दौरान कुछ छात्राओं ने अंबेडकर जी की मूर्ति पर माला नहीं पहनाई और अपशब्द भी कहें। आरोप है कि कुछ छात्राओं ने अंबेडकर जी की मूर्ति पर माला नहीं चढ़ाई और टोकने पर अपशब्द कहें, जिसके विरोध में कई छात्र प्रदर्शन पर बैठ गए। छात्रों द्वारा शुक्रवार की रात भी प्रदर्शन जारी रहा और अभी तक जो पूरा प्रशासन है सब लोग खामोश हैं, कोई नहीं बोल पा रहा है, ना जाने क्या मजबूरियां हैं। वहीं हैशटैग भारत न्यूज ट्वीट करता है, लखनऊ बीबीएयू अंबेडकर विश्वविद्यालय में महिलाओं का देर रात धरना, बी आर अंबेडकर पर हुई अभद्र टिप्पणी से आहत छात्राएं, धरने पर बैठी छात्राओं ने प्रशासन पर लगाया आरोप। तमाम वीडियोज भी अब सामने आ रहे हैं। विकास राज है लिखते हैं, बीबीएयू लखनऊ में दलित छात्रा के खिलाफ जाति सूचक शब्दों का प्रयोग किया गया। वहीं आलोक कुमार लिखते हैं, लखनऊ बीबीएयू में तीसरे दिन भी रात भर धरने पर बैठे रहे BAHUJAN छात्र छात्राएं। तीन दिन से विश्वविद्यालय प्रशासन मूक दर्शक बना हुआ है। विश्वविद्यालय प्रशासन लखनऊ पुलिस के द्वारा BAHUJAN छात्र छात्राओं को धमकाया जा रहा है। आप सोचिए, ये जो तस्वीरें मैं आपको दिखा रहा हूं, किस तरीके से यहाँ पर सैकड़ों छात्र और छात्राएं हैं, इनके हाथों में पोस्टर बैनर हैं, ये लोग इंसाफ की गुहार लगा रहे हैं, न्याय की मांग कर रहे हैं, लेकिन विश्वविद्यालय प्रशासन खामोश है और उत्तर प्रदेश की पुलिस को आगे किया जा रहा है। उत्कर्ष हैं, ये लिखते हैं, बीबीएयू के संघमित्रा छात्रावास में एक दलित छात्रा के खिलाफ नीच ही नीच रहोगे जैसे जाति सूचक शब्दों का प्रयोग एबीवीपी के गुंडों के द्वारा किया गया।
एवं बाबा साहब का अपमान किया जाता है और प्रशासन मूक दर्शक बना रहता है। छात्र प्रदर्शन करने के लिए मजबूर हैं। लेकिन जो खबर है टीवी से गायब, अखबार से गायब है। जानते हैं क्यों? क्योंकि जो प्रदर्शनकारी छात्र छात्राएं हैं वे BAHUJAN समाज से आते हैं, दलित समाज से आते हैं, इसीलिए कोई अखबार वाला, कोई टीवी वाला खबर नहीं दिखा रहा है। चारों तरफ सन्नाटा है और कहीं पर भी इस बात का जिक्र नहीं हो रहा है। अगर वहीं किसी आ, कहीं रामचरितमानस पर सवाल खड़े किए गए होते हैं तो अब तक हमारे देश में आंदोलन हो रहा होता, राष्ट्रव्यापी आंदोलन होता। आपने देखा किस तरीके से समाजवादी पार्टी के सीनियर लीडर स्वामी प्रसाद मौर्य ने एक लाइन को कोट क्या कर दिया, पूरे देश में बवंडर आ गया। जो मनुवादी लोग हैं, खासकर ब्राह्मण समाज के जो लोग हैं, वे लोग बौखला गए थे। लेकिन यहाँ पर तीन दिनों से आंदोलन चल रहा है। आप कल्पना कर सकते हैं, आप सोच सकते हैं, क्या आप रात के 12 बजे 10 बजे घर से निकल सकते हैं? नहीं निकल सकते, क्योंकि ठंड बहुत ज़्यादा है, भीषण ठंड पड़ रही है। लेकिन यूपी की राजधानी लखनऊ में दलित छात्र छात्राएं आंदोलन करने के लिए मजबूर हैं, सुनवाई नहीं हो रही है। ना जाने इसके पीछे क्या मजबूरी है। वैसे भी जो हमारे देश के प्रधानमंत्री हैं नरेंद्र modi जी, वे कहते हैं मैं बाबा साहब को मानता हूं, बाबा साहब का बहुत बड़ा फॉलोअर हूं। तो ये बताने के लिए काफ़ी है आप कितने बड़े बाबा साहब के फॉलोअर हैं। बाबा साहब को अपमानित किया जा रहा है, बाबा साहब के खिलाफ उलूल जुलूल बयान एबीवीपी के गुंडे कर रहे हैं, लेकिन कोई कार्रवाई नहीं हो रही है, क्योंकि आपकी ही पार्टी के मुख्यमंत्री तो YOGI आदित्यनाथ हैं, डबल इंजन की सरकार है, लेकिन इसके बाद भी कोई कार्रवाई क्यों नहीं हो रही है? जहां पर उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री YOGI आदित्यनाथ बैठते हैं, वहां से विश्वविद्यालय की दूरी तकरीबन 15 से 20 किलोमीटर की है, लेकिन क्या YOGI के कानों तक आवाज नहीं पहुंच रही है? क्या मजबूरियां हैं कि YOGI एक शब्द भी नहीं बोल पा रहे हैं? एक ट्वीट भी उत्तर प्रदेश सरकार की तरफ से नहीं आया है, ना ही उत्तर प्रदेश की पुलिस कुछ बोल रही है। और टीवी मीडिया तो वैसे भी नहीं बोलेगी, क्योंकि जितने संपादक हैं टीवी चैनल्स के, आप जा करके पता कर लीजिएगा तो पता चलेगा कि वहाँ पर किस जात के लोग संपादक बनकर बैठे हुए हैं, किस जात के लोग मालिक बनकर के बैठे हुए हैं, और वे लोग आपके लिए लड़ाई क्यों लड़ेंगे। अब मैं आपको एक और फोटो दिखा रहा हूं, आप इन फोटो को देखिए। सुरक्षा गार्ड तैनात कर दिए गए हैं। लगता है गुंडे हैं, मवाली हैं, आतंकवादी हैं, इनको आगे ना बढ़ने दिया जाए, ये कुछ और ना करने पाए। बताइए, कोई न्याय मांग रहा है, कायदे से चाहिए जो आरोपी छात्र हैं उनको जेल भेजना चाहिए था, क्योंकि कानून संविधान तो ही कहता है ना। बाबा साहब को भारत रत्न मिला हुआ है और बाबा साहब के खिलाफ इस तरीके से आप शब्द मुंह से निकालेंगे तो क्या इनके खिलाफ कार्रवाई नहीं होनी चाहिए? कार्रवाई तो होनी चाहिए थी, लेकिन अभी तक कोई कार्रवाई नहीं हुई है। देखना यही होगा कि आगे प्रशासन और शासन क्या कोई ठोस कदम उठाती है या फिर जो आंदोलन है, धरना, विरोध प्रदर्शन है, ऐसे ही अनवरत जारी रहेगा। आप लोग क्या सोचते हैं, किस नज़रिए से पूरी खबर को देखते हैं, आप लोग अपनी राय हमें जरूर बताइएगा। धन्यवाद।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National Dastak को SUBSCRIBE करने के लिए रेड कलर के SUBSCRIBE बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।